BJP के वरिष्ठ नेता व पूर्व विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल ने कहा कि केंद्र सरकार ने बेहतरीन बजट पेश किया है, मगर कांग्रेस नेताओं को यह बजट रास होता नहीं नजर आ रहा है और यही कारण है कि कांग्रेस को यह बजट अच्छा दिखाई नहीं देता है। नाहन में मीडिया से बातचीत करते हुए डॉक्टर राजीव बिंदल ने कहा कि केंद्र सरकार ने गरीबों का बजट पेश करते हुए समाज के हर वर्ग का ख्याल रखा है। सरकार द्वारा गरीब, किसान, बागवान, आम आदमी की चिंता की गई है, पर कांग्रेस उसके बावजूद बजट की आलोचना कर रही है जो समझ से परे है। मीडिया के सामने अपनी बातों को जारी रखते हुए उन्होंने कहा कि पूर्व प्रधानमंत्री के समय चार प्रतिशत ग्रोथ रेट हुआ जो इन्हें अच्छा लगता था, मगर मौजूदा समय में सात प्रतिशत ग्रोथ रेट हुआ जो इन्हें अच्छा नहीं दिखाई दे रहा है। देश लगातार सामरिक दृष्टि से मजबूत होता रहा है। पांच लाख पचास हजार करोड़ रुपए डिफेंस के ऊपर खर्च किए जा रहे हैं और देश के अंदर डिफेंस के सामान बनाया जा रहा है, या उसके बावजूद कांग्रेस को बजट अच्छा दिखाई नहीं देता है। इसी के साथ कांग्रेस पर निशाना साधते हुए पूर्व विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल ने कहा कि कांग्रेस नेता बताएं कि उन्हें कौन सा बजट अच्छा दिखाई देता है, क्योंकि यह भाजपा की समस्या से परे है।
और छः हजार रुपया महीना किसानों को मुफ्त में उनके अकाउंट में जाता है, दो लाख करोड़ का प्रावधान होता है तो उनको ये बजट अच्छा दिखाई नहीं देता। अगर सैंतालीस लाख युवाओं को अप्रेंटिस का, ट्रेनिंग का और जॉब्स का प्रावधान इसके अंदर होता है तो ये बजट उनको अच्छा दिखाई नहीं देता। अगर कई करोड़ जो कामगार हैं, मिस्त्री हैं, मेसन हैं, मजदूर हैं, जो सुनार हैं, कुम्हार हैं, लोहार हैं, उनके लिए अगर योजना बनती है तो उनको बजट अच्छा दिखाई नहीं देता। अस्सी लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप की जो बहनें हैं उनके लिए स्वरोजगार का प्रावधान होता है तो उनको बजट अच्छा दिखाई नहीं देता। अगर जे सात परसेंट का ग्रोथ होता है तो उनको ये बजट अच्छा दिखाई नहीं देता है। जबकि आ, हमारे पूर्व प्रधानमंत्री जी के समय में ग्रोथ रेट चार परसेंट के ऊपर पहुंचा और चार परसेंट ग्रोथ रेट को ये बहुत अच्छा मान रहे थे, आज सात परसेंट का ग्रोथ रेट इनको अच्छा दिखाई नहीं देता। जब हमारी प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट कांग्रेस के रिजीम से बढ़ कर के ढाई गुना हो जाती है तो इनको ये बजट अच्छा दिखाई नहीं देता। एक्सपोर्ट बढ़ती है, इंपोर्ट घटती है, हमारा डिफेंस मजबूत होता है तो इनको बजट अच्छा दिखाई नहीं देता। डिफेंस और सामरिक दृष्टि से हम मजबूत होते हैं, पाँच लाख पचास हजार करोड़ रुपया वो डिफेंस के ऊपर खर्च होता है और हमारे देश के अंदर डिफेंस की चीज़ें पैदा होती हैं तो इनको बजट अच्छा दिखाई नहीं देता। इनको बजट कौन सा अच्छा दिखाई देता है, ये तो समझ से परे है।
News desk N1Live.